अंदरा दिन वह इसको हमने यूज नहीं किया है हमारे घर पर गोबर गैस आ गई है अब इसे हमें कोई मतलब नहीं नहीं लक्डी लानी नहीं उपले लाने हैं कुछ भी नहीं लाना बाहर की चीज हमें गोबर गैसी से फाजार है नमस्कार दोस्तों गाय के गोबर ने इन महिलाओं की बहुत बड़ी परेशानी हल कर दी है जी हां बड़ी दिल्चस्प कहानी है और इनकी परेशानी गाय के गोबर ने जिस तरह से दूर की है उससे देश बर की लाखों महिलाओं की करोडों महिलाओं की भी परेशानी दूर हो सकती है जो खाना बनाने के लिए लकडिया भीन कर लाती हैं उपले कठे करती हैं और थूमें से और बारिश से 2-4 होना पड़ता है तो गाय के गोबर ने उनकी धूमें से लकडियों से उपल्ण से कैसे पीछा चुड़वाया इसकी कहानी इनी से जानेंगे टेकनिकल फार्मिंग चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आगयाने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे उत्तरपरदेश के नोयडा के वाजिदपुर गाओं में स्थित है ये गोशाला इस गोशाला में करीब 800 से जादा गाय हैं और इन गोवन्स की देखभाल के लिए 10 से 12 परिवार इसी गोशाला में रहते हैं इन परिवारों की महिलाएं खाना बनाने के लिए या तो उपले बनाती या बाहर से लकडिया चुन कर लाती गैस महंगी हो गई है इसलिए LPG सिलेंडर यूज नहीं करती थी लेकिन अब ये महिलाएं फ्री की गैस पर खाना बनाती हैं ना लकडिया ना उपले और ना ही सिलेंडर की जरूरत दरसल गाय के गोबर से बढ़िया खात बनाने और फ्री की गैस लेने के लिए यहाँ ट्रायल के तोर पर 30 क्यूबिक मीटर का गोबर गैस प्लांट लगवाया गया था गोबर गैस प्लांट बेहत सफलता पूर्वक काम कर रहा है गोबर गैस प्लांट से एक तरफ सलरी के रूप में बहतरीन खाद निकल रही है तो दूसरी तरफ इसमें इतनी मिथेन गैस बन रही है जिससे 10-12 परिवारों का काम आराम से चल जाता है गोबर गैस प्लांट से लाइन दबा कर हर परिवार को कनेक्शन दिया गया है अब इन परिवारों को 24 गंटे फ्री की पायो गैस मिल रही है गोवन्स की देखवाल करने वाले इन परिवारों की महिलाओं को अब न शिलेंडर की जरूरत है और न लकडियों की सुमन जी गोवर गैस प्लांट के बस जो गैस आपके घर पे आई है इससे आपको क्या फायदा हुआ पहले खाना पकाने के लिए क्या करते थे और अब क्या करते हैं पहले खाना पकाने के लकड़ी लाते थे बीनके उपले भी बनाते थे हातों से और बाहर जाके लकड़ी ल पर पहले उपने पड़ते थे लकडि बी लाने पड़ती थी बाहर से बीन के जब से गोबर गयश वह हो तब से बहुत आराम है अब कहीं नहीं जाने पड़ता है। रोटी भी बनाओर लोट सब्कामो हो जाता हूं लक्री बीने में फिल्य कपनी नहीं पड़ती हैं ओफल स्वाट deben घूला जराना ही इस पर रोटी बनाते हैं दूधं थम आपनी सब्स बनाते हैं और भी कुस्त बनालेते हैं कि सब काम करते हैं तो यह गोपर गैस की है ना सिलेंडर की जरूरत ना चूले की जरूरत है ना सिलेंडर की गोबर गैस सब काम करते हैं खाना वाना रोटी रोटी सब बनाते हो सब बनाते हैं कई कहते हैं गोबर गैस में रोटी बनाने से स्मेल तो बास तो नहीं आती नहीं ह लगवा सकते हैं और उससे क्या क्या लाब ले सकते हैं जैसा कि आप सभी लोग देख पा रहे हैं कि यह हमने गोशाला में 30 कुबिक मीटर का काउडंग बेश्ट बाइगेस प्लांट लगाया है इसको मेल यहां पर कोकिंग परपस के लिए यूज कर रहे हैं जैसा कि आपने सब्सक्राइब करें जो गैस की लिए यूज कर रही हैं डूर देख पा रहे होंगे उदर उनके छे स्छे खी17 दार अन्या कानेक्शनग से घर मने फैमिली सको दिया हुआ है असे 112 फिशनग 10 फिक उंसे 50 परइबार इसह कि अपना भरपूर तरीके के जड़े को कि कर पा र ग्रीन लिफ्स तरीके का वेश्ट जयनुरो रहा है, Trump करते हैं, चाहंने बाउट सब्सेटाम करते हैं, बैप CBG plant उस तरीकिया का सैट अप कर सकते हैं गैस के साथ साथ जो एक चीज जो हम भूल जाते हैं क्योंकि बायोगेस प्लांट का ध्यान आती हमारा जो सारा फोकस हो शिफ्ट हो जाता है गैस के ऊपर लेकिन जो सबसे इंपोर्टेंट पार्ट जो है इस प्लांट का जिसको हम कह स है कि कि मैज़म प्रोडक्त है हमारे जो प्लांट का वह लगाम यह सलरी जब प्लांट के अंदर से निकलती है पहुत ज्यादा निट्रियंट रिच रहती है इसके अंदर कारवन nite Trujant वचलफ़ार जो भी सोइल को प्लांट न्यूटरेंट की रिंस कर सकते हैं इसको और इस पर मेरा इसक्राइशन यह है कि जो भी लोग content लगा है जो भी लोग इक्शा करते हैं लगाने की यह जो हमारी से स्वाइब के लगाना चाहेंगे उनको अगर को मेरा है कि गैस के बजाए पहले मैसा करें काम कैसे इंग म også कर सकते हैं कैसे जाधा से जाधा पार्मर को कैसे जाधा जाधा लोग होका ओस्तरीके से इसका की कर सकते हैं आपके पास कोई भी बांट उपके अगदेबल है अपना फूर्टरी survive और आपको जरूर लगवाना चाहिए तो दोस्तों अब इस गोशाला में लगे हुए एक बायो गैस प्लांट से गोबर गैस प्लांट से इन घरों में निरंत्र सप्लाई हो रही है गैस की और ने इनको कुछ खर्च करना पड़ रहा है परेशाने भी मिट गई ना लकडी की जरूरत ना उपलों की जरूरत बस चूला ओन कीजिए और खाना बनाईए हमें उमीद है कि जहां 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 गोशाला हैं जिनके पास पशु हैं या जहां भी वेस्ट है वो सब बायो गैस प्लांट जरूर बनवाएंगे नमस्कार जैहिंद अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो जादा से यादा लाइक और शेयर जरूर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले